मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार द्वारा मंत्रालय में वंदे मातरम को बंद करने के खिलाफ अब बीजेपी आक्रामक हो गई है। तो वहीं कांग्रेस का कहना है कि वंदे मातरम से हमारा खून का रिश्ता है। देखिए ये रिपोर्ट।
नमस्कार, MP News के न्यूज़ रूम में आप सभी का स्वागत है और मैं संदीप मीणा आ, हमारे साथ मौजूद है कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता डॉक्टर अमीनुल खान सूरी जी और उनसे हम जानेंगे कि मध्य प्रदेश में जिस तरीके से वंदे मातरम को लेकर सियासत तेज हो रही है और जिस तरीके से देखा जा रहा है कि भाजपा लगातार कमलनाथ सरकार पर हमले बोल रही है, तो वहीं कांग्रेस का कहना है कि ये जो वंदे मातरम पर मंत्रालय में रोक लगाई गई है वो अस्थायी तौर पर लगाई गई है, क्योंकि नए रूप में, नए कलेवर में इसे प्रस्तुत किया जाना है। तो हमारे साथ मौजूद है अमीनुल सूरी जी से, उनसे पूछेंगे कि ये क्या पूरा मुद्दा है और आखिर उनकी क्या राय है इस पर।
देखिए, कमलनाथ जी ने स्पष्ट कर दिया है कि ये वंदे मातरम पे रोक नहीं है, उसकी व्यवस्था पे रोक है। क्या होता था Shivraj Singh Chouhan साहब की सरकार में जब बाबूलाल गौर इस प्रथा को लाए कि वल्लभ भवन में महीने के पहले दिन वंदे मातरम जो हमारा राष्ट्र गीत है वो गाया जाएगा, तो 10 से 15 अधिकारी मौजूद रहते थे, जिसमें कहीं ना कहीं कमलनाथ जी और मध्य प्रदेश की सरकार ने ये महसूस किया कि ये राष्ट्रगीत के साथ में कहीं ना कहीं अन्याय हो रहा है। आज भाजपा राष्ट्रगीत वंदे मातरम के लिए खड़ी है, जबकि उनको एहसास होना चाहिए कि सबसे पहले वंदे मातरम अठारह सौ छियानवे में रविंद्रनाथ टैगोर ने कांग्रेस के अधिवेशन में गाया था। वंदे मातरम से कांग्रेस का खून का रिश्ता जुड़ा हुआ है। वंदे मातरम कांग्रेस सबसे पहले गाना शुरू किया, आज़ादी की लड़ाई में कांग्रेस के लोगों ने गाया। हम वंदे मातरम हमारे लिए क्या है, कभी हमारी पार्टी के किसी भी कार्यक्रम में आके देखिए, शुरुआत हम वंदे मातरम से करते हैं। कांग्रेस का कोई भी कार्यक्रम बिना वंदे मातरम तो शुरू नहीं होता है। क्या हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को मध्य प्रदेश में कोई मुद्दा दिख नहीं रहा है। पंद्रह दिन में कमलनाथ जी ने जिस तरह से काम किया है, भारतीय जनता पार्टी गोल पे गोल खाए जा रही है, खाए जा रही है। तो किसी तरह वो इस देश को बांटने वाली भावना को लेके अपनी डी से बॉल को निकाल के हाफ कोर्ट तक लाने का प्रयास कर रही है। इससे ज़्यादा भाजपा की ना सोच है।
बिल्कुल। तो आ, लेकिन सूरी जी ये भी है कि कहीं ना कहीं कमलनाथ सरकार जो है इस जो वंदे मातरम अभी तक चल रहा था इस परंपरा को जारी करते हुए भी कहीं ना कहीं अपना जो नया कलेवर भी तो पेश करते कर सकते थे। क्या ज़रूरत थी उसको रोक लगाने की? उसके दौरान भी तो लाया जा सकता था उसको।
देखिए, रोक लगाने की आवश्यकता इसलिए थी कि कोई नई चीज़ जब लाते हैं तो उसके लिए एक प्लानिंग होती है, इम्प्लीमेंटेशन का काम होता है। और एक तारीख क्योंकि वर्ष भी नया था, नया साल था, कमलनाथ जी भी भोपाल में नहीं थे, अपितु अगर ऐसा रहता तो अगले महीने आप देख सकते हैं क्या परंपरा और क्या चीज़ों को लेके वो नई चीज़ को लाएंगे, जिससे वंदे मातरम का मान भी बरकरार रहे और जिस तरीके से वो होना चाहिए उस तरीके से वो हो पाए।
नहीं, लेकिन जो जिस तरीके से कहा जा रहा है कि कमलनाथ ने जो है फिजूल खर्ची रोकने के लिए वंदे मातरम गान का मंत्रालय में बंद किया है, लेकिन क्या लगता है आपको कि आने वाले दिनों में जब वो शुरू करेंगे तो इस पर क्या खर्चा होगा, क्या खर्चा नहीं होगा या फिर कुछ कम होगा, क्या अंतर रहेगा इसमें?
देखिए, खर्चा ये जनता का पैसा है जिसको Shivraj Singh Chouhan और उनकी बीजेपी सरकार ने बहुत लुटाया है। 11 तारीख से जिस दिन से प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने का जयघोष हुआ, एक भी सरकार, सरकारी एडवर्टाइजमेंट कांग्रेस की तरफ से नहीं किया गया। एविएशन पे कमलनाथ जी ने बिल्कुल रोक लगा दी है कि मुख्यमंत्री, कैबिनेट मंत्री कोई भी सरकारी हेलीकॉप्टरों का उपयोग नहीं करेंगे। अगर वो उपयोग करेंगे तो उसका पैसा वो स्वयं देंगे। हम कोशिश कर रहे हैं कि जनता का पैसा जनता के काम आ सके। हमने एक एडवर्टाइजमेंट नहीं दिया, किसी तरह से जनता को कोई परेशानी नहीं आने दी। और ये भी जो कार्यक्रम होता था वंदे मातरम का, इसके लिए साल में तीन सौ पैंसठ दिन टेंट लगा रहता था वल्लभ भवन में एक दिन के कार्यक्रम के लिए, यानी बारह महीने में बारह बार वो कार्यक्रम होता था, उसके लिए सरकार तीन सौ पैंसठ दिन टेंट का बिल अदा करती थी। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं, बारीकी चीज़ें हैं, जिन लोगों ने कभी जनता के पैसे को जनता का पैसा समझा ही नहीं हो, लूटने की नीयत रखी हो, वो उन चीज़ों को नहीं समझ सकते। कमलनाथ जी जननायक हैं, जनता के हित की बात कर रहे हैं। हमने इतनी बड़ी बड़ी घोषणाएं कर दी, जनता के कर्जे माफ, महिलाओं के लिए छब्बीस हज़ार से बढ़ा के इक्यावन हज़ार, कन्या विवाह योजना में बड़ी से बड़ी स्कीमें ला रहे हैं। आपने कहीं भी खर्चा देखा? हमारे कमलनाथ जी या मंत्रियों ने शपथ ली तो उसमें आपने एक एडवर्टाइजमेंट, एक खर्चा, आपने कहीं गाड़ियों का अधिग्रहण, कोई चीज़ देखी? किस तरह से सादगीपूर्ण तरीके से कमलनाथ जी और कांग्रेस की सरकार काम कर रही है। और हमें करना भी है, जनता का पैसा है और हमारी मजबूरी भी है। जिस तरह से पैंतालीस हज़ार रुपये का कर्जा प्रति व्यक्ति मध्य प्रदेश की छाती पे Shivraj Singh Chouhan छोड़ के गए हैं, उस मध्य प्रदेश को सही में वापस विकास की दौर पर लाने के लिए कमलनाथ जी को जो कदम उठाने होंगे वो उठाएंगे और वंदे मातरम की दुहाई भाजपा वाले कांग्रेस को ना दें, बस इतना ही कहना चाहूँगा।
बिल्कुल, मैं एक लास्ट सवाल करना चाहूँगा कि अभी तक मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री की भूमिका में Shivraj Singh Chouhan थे, लेकिन अब जब विपक्ष में उन्हें भेजा गया है जनता ने, तो अब जो है पूरे वंदे मातरम को लेकर खुद पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan ने मोर्चा खोल दिया है और उन्होंने ये ऐलान किया है कि सात तारीख को वो खुद वंदे मातरम गाने जाएंगे मंत्रालय में। तो इस पर क्या कहना है कि सीधी टक्कर अब जो है Shivraj Singh Chouhan कमलनाथ को देने जा रहे हैं?
देखिए, मैं दो बातें स्पष्ट कर दूं। Shivraj Singh Chouhan या कमलनाथ को टक्कर नहीं दे रहे हैं, वो अपनी भाजपा में अपनी जगह बनाने का प्रयास कर रहे हैं। उनकी लड़ाई भाजपा के अंदर है। अभी तक उनका प्रतिपक्ष विपक्ष का नेता नहीं चुना गया, उनको नेता नहीं चुना जा रहा है, किसी और नाम को लाया जा रहा है। उन्होंने आभार यात्रा निकालने की कोशिश की, उसको भाजपा के हाईकमान ने मना कर दिया, आपको ये आभार यात्रा नहीं निकालनी। तो ये कहीं ना कहीं भाजपा के द्वंद्व का है। कमलनाथ जी से कोई मुकाबला नहीं है Shivraj Singh Chouhan का, वो अपनी जगह भाजपा में बनाना चाह रहे हैं और वही प्रयास कर रहे हैं। आज एक और दूसरी बात मैं कहना चाह रहा हूँ, आज कई भाजपा के लोगों ने वल्लभ भवन के समीप जाके वहाँ पे राष्ट्रगीत गाने का प्रयास किया और गाया भी, पर जब मीडिया के बंधु वहाँ पूछे और उनसे पूछा गया कि राष्ट्रगीत किसने लिखा है, इसको आप सुनाएं, तो किसी से बताते नहीं बना। भाजपा के सारे भोपाल के नेता एक दूसरे की बगले झांक रहे थे। तो भाजपा पहले समझ ले, उनके लोग समझ लें कि इसका सम्मान क्या है, ये किस लिए है, क्योंकि इनका आज़ादी में तो कोई योगदान रहा नहीं।
तो ये लोग इन भावनाओं को नहीं समझते कि किस चीज़ की क्या भावना और वो कितना यशस्वी गान है। ये बातें भाजपा नहीं कर सकती, सिर्फ राजनीति कर सकती है।
तो बहरहाल यहाँ पर देखना होगा कि मध्य प्रदेश में जो सियासी बवाल चला है वंदे मातरम को लेकर, वो यहाँ पर कांग्रेस का जो कहना है कि कांग्रेस ने मध्य प्रदेश में जिस तरीके से फिजूल खर्ची हो रही है उस पर लगाम लगाने के लिए डिसीजन लिया है। तो अब देखना होगा कि किस तरीके से ये मुद्दा जो है प्रदेश की सियासत में गर्माता है और बीजेपी इस पर इस मुद्दे को आगे किस तरीके से उठाती है। और वहीं कांग्रेस आने वाले देख-, दिनों में देखना होगा कि मुख्यमंत्री कमलनाथ किस तरीके से वंदे मातरम का नया कलेवर देते हैं और किस तरीके से मंत्रालय में जो है वंदे मातरम का गान होता है। फिलहाल MP News के रूम से इतना ही। नमस्कार।